नमस्कार दोस्तो वेल्कम टू एस्टो टुडे अकेडमी बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनने अपना डेटो बर्थ तो पता होता है लेकिन एक्जेक्ट टाइम वो बर्थ का पता नहीं होता या कन्फर्म नहीं होता इसलिए इस सिरिज में हम आपको मुलांक के अकॉर्डिंग यानि डेटो बर्थ की अकॉर्डिंग आपकी नेचर, एजुकेशन, करियर, हेल्थ, लव लाइफ, वीकनेस, लकी नमबर्स, लकी कलर्स, लकी इयर्स, कंपैटिबल नमबर्स और रेमेडीज के बारे में बताएंगे और अगर आप हमारे चैनल पर फर्स टाइम आये हैं त तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें ताकि आपको आपका मासिक राशिफल और वार्शिक राशिफल समय से पहले मिलता रहे आज के वीडियो में मुलांग चार की बात करेंगे और जानेंगे कि क्या होती है इनकी खासियत और ऐसी कौन सी फेमस परस्नाइलिटीज हैं ज यदि आपका जन किसी भी महीने की 4, 13, 25 या 31 तारीक को हुआ है तो आपका मुलांग 4 होता है आईए चार्ट से समझते हैं कैसे मुलांग 4 को जो प्लैनेट डूल करता है वो है राहू राहू को मास्टर ओफ मिस्ट्री एंड इलुजन्स विका गया है राहू एक छाया ग्रह है ये बहुत प्रम पैदा करने वाला होता है राहू किसी की भी जिन्दगी में लाब को हानी में और हानी को लाब में बदल सकता है लाइफ में उन चायां भी दे सकता है और नीचे भी गिरा सकता है मुलांग चार वाले लोगों की personality की बात करें तो ये लोग अकरशक विक्तितू वाले और बहुत strong होते हैं इनकी आखे सुन्दर होती हैं और छवी शानदार होती है मुलांग चार वाले लोग हर काम को perfection से करने वाले होते हैं ये लोग intelligent होते हैं ये लोग अपने आसपास की चीजों की नॉलेज रखने वाले होते हैं नमबर चार वाले टैलेंटीड होते हैं ये अच्छे और्गनाइजर होते हैं हर चीज को अच्छे से प्लान करते हैं धन अरजित करने में भी ये सक्षम होते हैं और उस धन को अच्छे से संभालने वाले भी होते हैं मुलांग चार वाले लोग हाट वर्किंग होते हैं लाइफ में ससस पाने के लिए हाट वरक करने से कभी पीछे नहीं हटते मुलांग चार वाले लोगोंके आईडियास, थॉट प्रोसेस, अथेंटिक होते हैं ये लोग दूसरों से सजेशन न लेकर अपने आइडियास को ही इंप्लिमेंट करके आगे बढ़ने वाले होते हैं। मुलांग चार वाले लोग युनीक और औरों से हट कर होते हैं। इन्हें समझभाना थोड़ा कठिन होता है। ये लोग mentally strong होते हैं और शाप भी होते हैं। ये लोग नई-नई innovations करने वाले होते हैं। मुलांग चार वाले लोग तरक देने में माहिर होते हैं। इन लोगों में बहस करने की अद्वित शम्ता पाई जाती है। मुलांग चार वाले अपने घर में misunderstood किये जाते हैं। घर में इनकी जादा नहीं बनती। इसलिए घर के बाहर ये जादा अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं। नबर फॉर वालों के दोस्ट जादा नहीं होते। लेकिन जितने होते हैं वो इन्हें समझने वाले होते हैं। और एक दूसरे के लिए कुछ भी कर गुजरने वाले होते हैं। मुलांग चार वाले जित्धी होते हैं। इसलिए इन्हें अपनी फैमली में problems आती हैं। नमबर फॉर वालों को independent रहना, अपने मन की करना अच्छा लगता है। फैमली से बहुत प्यार करते हैं लेकिन अपनी शर्तों पर जीना इन्हें अच्छा लगता है। नमबर फॉर वाले अपनी safety और security को priority देने वाले होते हैं। ये लोग life में risk ना लेकर easy और secure तरीके से आगे बढ़ने वाले होते हैं। मुलांग चार वाले अच्छे leader होते हैं। इन्हें अपने अंडर काम करने वालों से अच्छे से काम निकलवाना आता है। नमबर फॉर वाले किसी भी बात को लेकर compromise नहीं करतें। जैसा प्लान किया जाता है उसे उसी तरीके से execute करने वाले होते हैं। मुलांग चार वाले वरकॉलिक होते हैं। अपनी duty के लिए बहुत dedicated होते हैं। इसका फायदा इनके साथ काम करने वाले लोग लेते हैं। काम इनसे करवाते हैं और credit खुद ले जाते हैं। मुलांग चार वाले लोग show off करने वाले होते हैं। ये लोग पराने रिती रिवाजों को ना मानने वाले होते हैं। नमबर 4 वाले लोगों के lifestyle की बात करें। तो ये लोग शुकीन होते हैं। इनका रहन-सहन, पहनावा बहुत impressive होता है। देखने में चाहे ये लोग average होते हैं। इनकी dressing sense अच्छी होती है। ये लोग energetic होते हैं। आलज से इनमें कम ही देखने को मिलता है। नमबर 4 वाले खुश रहने वाले होते हैं। Life में कितनी भी परशानिया आएं। ये उन्हें face करने वाले होते हैं। कैसी भी situation हो complaint नहीं करते। मुलांग 4 वाले लोगों की compatibility की बात करें। तो इन लोगों की number 1, 2, 6 & 7 वाले लोगों से दोस्दी अच्छी रहती है। अपने ही number वाले यानि 4 और 8 इनके लिए बिलकुल compatible नहीं होते। मुलांग 4 वालों को कभी भी phone number वालों से विवा नहीं करना चाहिए। education की बात करें तो मुलांग 4 वाले कुछ शिक्षा प्राप्त करने में हिरूची रखने वाले होते हैं। intelligent होते हैं ये लोग हमेशा अच्छे अंग प्राप्त करते हैं। school college की पढ़ाई के साथ साथ और चीजों की भी knowledge रखने वाले होते हैं। मुलांग 4 वालों की कुछ कम्यों की बात करें। तो ये लोग hard working होते हैं। इसलिए कुछ दूसरे लोग इनकी इस बात का फायदा उठाते हैं। नमबर 4 वालों से जरूरत से ज़्यादा काम लेने लगते हैं। इसलिए नमबर 4 वाले लोगों को hard work के साथ साथ smart work भी करना सीखना चाहिए। इन्हें दूसरों को ना कहना भी सीखना चाहिए। इन्हें हर काम दूसरों को खुश करने के लिए नहीं करना चाहिए। इन्हें अपने बारे में भी सोचना चाहिए। तभी इनकी लाइफ में problems कम होंगी। अगर business करना चाहते हैं तो partnership में करिए। नमबर 4 वालों की नमबर 1, नमबर 6 और नमबर 7 वालों के साथ partnership अच्छी रहती है। मुलांक 4 वालों के career की बात करें तो जितने भी काम दिमाग से related हैं वो करने आपके लिए ठीक रहेंगे। ये लोग technical काम अच्छे से कर सकते हैं। ये लोग अच्छे engineer बन सकते हैं चाहे वो mechanical हो या electrical, ये लोग अच्छे innovator होते हैं, ये लोग doctor बन सकते हैं, medicine का काम कर सकते हैं, planning में अच्छे होते हैं, ये लोग अच्छे manager बन सकते हैं, अच्छे team leader बन सकते हैं, मुलांक 4 वाले अपने काम के लिए sincere होते हैं, इनकी memory शा computer बहुत अच्छा field है ये लोग बहुत अच्छे entertainer भी होते हैं health की बात करें तो इन लोगों को heart related problems, blood pressure की problem हो सकती है इन लोगों को रात को नीन ना आना, anemia की problem इस type की समस्याई भी हो सकती है number 4 वालों को सिर्दर्द या पीट दर्द की भी problem हो सकती है इन लोगों को बैरों में चोट लगने की chances ज़्यादा रहते हैं इसलिए इने थोड़ा सतर्क रहना चाहिए number 4 वालों को अपनी mental health का बहुत ध्यान रखना चाहिए number 4 वालों को chest problems और breathing problems भी हो सकती है love life की बात करें तो मुलांक चार वाले लोगों की love life अच्छी रहती है ये अच्छे दोस्त और अच्छे life partner होते हैं life partner के ब्रती इनका व्यावहार अच्छा होता है ये लोग love marriage करने में ज़्यादा विश्वास रखते हैं ये लोग अपनी family और life partner को बहुत प्यार और समान देने वाले होते हैं आपके लखी numbers की बात करें तो 1, 2, 6 and 7 ये आपके lucky numbers हैं lucky colors की बात करें तो आपके लिए white, blue, grey और yellow ये आपके lucky colors हैं आपको black और red color को avoid करना चाहिए remedies की बात की जाए तो उपाये के तोर पर आपको शिवजी की अरादना करनी चाहिए हनुमान चलिसा का पाट करना चाहिए काईतरी मंतर का चप करना चाहिए और मंदर के भार बैठे गरीबों को दान देना चाहिए अपने मंद को कंट्रोल करने के लिए meditation जरूर करनी चाहिए और साथ ही स्क्रीन पर आ रहे इस मंतर का सुबह शाम जाप करें या सुबह शाम सुने जरूर इससे आपके सभी कश्ट दूर होंगे और जन्दगी में खुशियां बढ़ने लगेंगे और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए नमस्कार